की फटाफट ताज़ा बड़ी खबरों में पहली बड़ी खबर, jharkhand में कक्षा एक से आठवीं तक की किताबों में होगा बदलाव। jharkhand के सरकारी विद्यालयों में कक्षा एक से आठवीं की किताबें 2024 से बदल जाएंगी। शैक्षणिक सत्र 2024-25 से बच्चों को नई पुस्तकें मिलेंगी। बता दें कि नई किताबों में कई बदलाव किए जा रहे हैं, कई नए चैप्टर भी जोड़े जाएंगे। वहीं एनसीईआरटी की अंग्रेजी में छपी किताबें अंग्रेजी को छोड़कर का हिंदी में अनुवाद करके बच्चों तक पहुंचाया जाएगा, ताकि बच्चे हिंदी में आसानी से पढ़ाई कर सके, विषय के बारे में समझ डेवलप कर सके। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के निर्देश पर jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद यानी जेसीईआरटी ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। बता दें कि कक्षा एक से आठवीं तक की किताबों का डिज़ाइन और निर्माण जेसीईआरटी के द्वारा कराया जाता है। हर साल एक से आठवीं तक की बयालीस किताबें प्रकाशित की जाती हैं। इन सभी पुस्तकों में इस बार कुछ न कुछ संशोधन किया जाएगा। जेसीआईआरटी, जी हाँ, जेसीईआरटी नए सत्र 2024-25 के लिए छपने वाली पुस्तकों की प्रिंटिंग और पेपर की गुणवत्ता में भी सुधार करेगा। बड़ी खबर है, पीएम किसान योजना के तहत jharkhand के इतने किसानों को होगा लाभ। केंद्र सरकार जल्द ही प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के पंद्रहवीं किस्त की राशि अकाउंट में जारी करने वाली है, जिससे jharkhand के बयालीस प्रतिशत पंजीकृत किसान इससे लाभान्वित होंगे। मीडिया की खबरों को माने तो केंद्र सरकार नवंबर महीने में अगली किस्त भेज देगी। इसके लिए पूरी तैयारी कर ली गई है। हालांकि सरकार ने अब तक इसका ऐलान नहीं किया है। बता दें कि पीएम किसान के लाभार्थियों को छः हज़ार रुपये नकद लाभ दिए जाते हैं, जिसका भुगतान तीन किस्तों में होता है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना केंद्र सरकार के द्वारा चलाई गई एक योजना है, जिसकी शुरुआत वर्ष 2019 में की गई थी। इसके तहत सभी पात्र किसानों को प्रत्येक वर्ष छः हज़ार रुपये तीन किस्तों में उनके अकाउंट में दी जाती है। योजना का फ़ायदा लेने के लिए किसानों को पहले आवेदन करना होता है। अगर आप इसके पात्र हैं तभी आपको इस योजना का लाभ मिलेगा। बता दें कि किसानों को अब तक चौदहवीं किस्त की राशि मिल चुकी है। सत्ताईस जुलाई 2023 को सरकार ने इसका भुगतान कर दिया था। बता दें कि jharkhand में इसके लाभुकों की बात करें तो jharkhand में केवल बयालीस फीसदी पंजीकृत किसान ही पीएम किसान योजना का लाभ उठा पाते हैं। jharkhand में स्वर्णरेखा नदी के पानी की नमूनों की होगी जांच। jharkhand में स्वर्णरेखा नदी के पानी की नमूनों की जांच के लिए jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने बुधवार को स्वर्णरेखा नदी के दो मुहानी और मानगो ब्रिज के समीप से पानी के नमूने इकट्ठा किए। खबरों को माने तो इससे पहले मंगलवार को भी पानी के नमूने इकट्ठा किए गए थे, जिससे ये पता चल सके कि प्रतिमा विसर्जन के पहले और बाद में प्रदूषण की मात्रा में कितना अंतर आया है। Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार विसर्जन से पहले और बाद में नदियों के विभिन्न मापदंडों में बदलाव का पता चलता है, जिससे संकेत मिलता है कि पानी के समग्र स्वास्थ्य पर कितना इफेक्ट पड़ेगा। खबरों को माने तो आदित्यपुर स्थित क्षेत्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड कार्यालय में मापदंडों में पीएच स्केल, घुलित ऑक्सीजन लेवल, जैव रासायनिक ऑक्सीजन डिमांड और कुल घुलित ठोस पदार्थ की जांच की जाती है। बोर्ड ने विसर्जन से एक दिन पहले और बाद में परीक्षण किया जाएगा। दिवाली से पहले केंद्र का किसानों को बड़ा तोहफा, केंद्रीय कैबिनेट ने दी फर्टिलाइजर सब्सिडी को मंजूरी। कैबिनेट ने बुधवार को संपन्न हुई मीटिंग में रबी सीजन 2023-24 के लिए फर्टिलाइजर सब्सिडी को मंजूरी दे दी है। कैबिनेट ने नाइट्रोजन पर सैंतालीस दशमलव शून्य दो रुपये प्रति किलो की सब्सिडी को मंजूरी दी है, जबकि फास्फोरस पर बीस दशमलव आठ दो रुपये प्रति किलो की सब्सिडी को मंजूरी दी गई है। वहीं सल्फर पर एक दशमलव आठ नौ रुपये प्रति किलो की सब्सिडी को मंजूरी दी है। इसके साथ ही पोटाश पर दो दशमलव तीन आठ रुपये प्रति किलो की सब्सिडी को मंजूरी दी गई है। कैबिनेट ने रबी सीजन 2023-24 के लिए डीएपी पर चार हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति टन की सब्सिडी की मंजूरी मिली है। इससे सरकार पर लगभग बाईस हज़ार तीन सौ तीन करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ आएगा। बता दें कि सीएनबीसी आवाज़ के हवाले से घोषणा के पहले ही यह खबर ब्रेक कर दी गई थी कि दिवाली से पहले सरकार ने एक बार फिर से किसानों को तोहफा दिया है। बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में किसानों के लिए हितकारी फैसले पर कैबिनेट ने मुहर लगा दी है। कैबिनेट ने किसानों के हित को ध्यान में रखते हुए फर्टिलाइजर सब्सिडी को मंजूरी दे दी है। देश में तेजी से पांव पसार रहा है डेंगू। मौसम बदलने के साथ ही देश में डेंगू के कहर ने दस्तक दे दी है। यूं तो हर वर्ष इस मौसम में डेंगू के मच्छर से काटने वाली इस बीमारी से लोग संक्रमित होते हैं, लेकिन इस बार डॉक्टरों ने इसे लेकर चेतावनी दी है। डॉक्टरों का कहना है कि सामान्य तौर पर स्वास्थ्य, जी हाँ स्वस्थ लोग डेंगू की बीमारी इलाज के बाद रिकवर हो जाती है, लेकिन कोरोना संक्रमण यानी कोविड की वजह से ये बीमारी कई लोगों के लिए ख़तरनाक और जानलेवा साबित हो सकती है। डॉक्टरों ने चेताया है जी हां, डॉक्टरों ने चेताया है कि इस बार डेंगू के खतरनाक स्ट्रेन डेन टेक के संक्रमित लोगों की संख्या में ज़्यादा इजाफा देखा जा रहा है। दरअसल इस बार उन लोगों को ख़ास तौर पर सावधान रहना चाहिए जो पहले कोरोना की चपेट में आ चुके हैं। ऐसे लोगों के जी हाँ, ऐसे लोगों के को डेंगू का ये स्ट्रेन काफ़ी खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि इससे उनकी प्रतिरक्षा प्रणाली कमज़ोर हो सकती है। ऐसे में जो लोग पिछले कुछ सालों में कोविड नाइन्टीन के शिकार रहे हैं और उनके कोरोना की एंटीबॉडी दी गई है, उनको डेंगू से ख़ास तौर पर खुद को बचना, जी हाँ, बचाना चाहिए। हाल ही में जारी हुई translational health science and technology institute की एक मेडिकल रिपोर्ट में इस बात को लेकर चर्चा हुई है कि डेंगू के SARS C O V two antibody से क्रॉस रिएक्ट के कारण डेंगू संक्रमण ज़्यादा खतरनाक रूप ले सकती है। यानी जो लोग कोरोना के शिकार हुए थे वो डेंगू के इस स्ट्रेन की चपेट में आकर खतरे में आ सकते हैं। पिछले कुछ सालों में कोरोना की चपेट में आए लोगों में डेंगू का संक्रमण बाकी लोगों की तुलना में अधिक रिस्की हो सकता है। कोरोना की एंटीबॉडी की मौजूदगी अगर शरीर में है तो डेंगू का संक्रमण खतरनाक हो सकता है। अब लिथियम नहीं, मेटल बैटरी से दौड़ेगी कार। अभी तक आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में लिथियम बैटरी के बारे में सुना होगा। ऐसे में अगर हम कहें कि जल्द ही ईवी में लिथियम के बजाय मेटल एयर बैटरी देखने को मिलेगी। दरअसल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में लिथियम सबसे बड़ा एनर्जी प्रोवाइडर और महंगी यूनिट है। भारत में काफ़ी बड़ी मात्रा में लिथियम का इंपोर्ट किया जाता है। ई व्हीकल्स को बनाने में होने वाले खर्च में बैटरी पर होने वाला खर्च भी एक है। हालांकि हाल ही में jharkhand और गुजरात में लिथियम की खदानें देखने को मिली हैं, लेकिन टेक्निकल इशू और इसके महंगे होने के कारण से बैटरी मैन्युफैक्चरिंग थोड़ा मुश्किल हो सकता है। ऐसे में metal air battery electric vehicles के लिए एक उभरती हुई टेक्नोलॉजी साबित हो सकती है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि क्या मेटल बैटरी लिथियम बैटरी की जगह ले सकती है? मेटल एयर बैटरी की लाइफ लंबी हो सकती है और इसकी कीमत बजट में होगी। ये बैटरी हल्की और रिसाइकिल सोर्स ऑफ एनर्जी है। भारत में लिथियम की उपलब्धता लिमिटेड है। वहीं आने वाले समय में मेटल एयर बैटरियां आसानी से उपलब्ध हो सकेंगी, क्योंकि हमारे देश में मेटल काफ़ी मात्रा में मौजूद है। लिथियम को अगर सही से डीकम्पोज नहीं किया जाता है तो ये पर्यावरण के लिए ख़तरनाक साबित होती है। वहीं अगर फ्यूचर में मेटल एयर बैटरी आती है तो इन्हें रिसाइकिल किया जा सकता है। बता दें कि एल्युमिनियम जैसे मेटल लाइट वेट मटेरियल हैं जो लिथियम आयन बैटरी के बराबर या उससे ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। मेटल एयर बैटरी की एनर्जी डेंसिटी लगभग आठ दशमलव एक किलोग्राम हो सकती है, जबकि लिथियम आयन की एवरेज डेंसिटी लगभग 200 के डब्ल्यू एच प्रति के जी है।
एनसीईआरटी समिति का बड़ा कदम, देश के सभी विद्यालय पाठ्यपुस्तकों में इंडिया की जगह भारत लिखने की सिफारिश। इंडिया और भारत नाम के विवाद को एक बार फिर हवा मिल गई है। एनसीईआरटी समिति के एक कदम ने इस विवाद को हवा दे दिया है। एनसीईआरटी समिति ने सभी स्कूली पाठ्यपुस्तकों में इंडिया की बजाय भारत लिखने की सिफारिश की है। इंडिया और भारत के नाम पर पिछले महीने उस समय विवाद खड़ा हो गया था जब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की ओर से जी ट्वेंटी सम्मेलन के सिलसिले में भेजे गए निमंत्रण पत्र में उन्हें प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा गया था। 9 सितंबर के लिए राष्ट्रपति की ओर से दिए जा रहे रात्रि भोज कार्यक्रम के लिए धर्मेंद्र प्रधान को जो निमंत्रण पत्र भेजा गया था, उसे उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स यानी ट्विटर पर पोस्ट किया था। यह रात्रि भोज नए बने भारत मंडपम में होने वाला था और निमंत्रण पत्रों पर सामान्य तौर पर लिखे जाने वाले प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा गया है। निमंत्रण पत्र के सामने आने के बाद विवाद खड़ा हो गया था। इसके बाद विपक्ष ने यह आरोप लगाया था कि केंद्र सरकार के यहाँ देश के नाम के तौर पर इंडिया शब्द का इस्तेमाल बंद कर रही है और इसे अब सिर्फ भारत कहे जाने की योजना है। विपक्ष ने यह भी कहा था कि जब से उसके नए गठबंधन का नाम इंडिया रखा गया है, तब से बीजेपी के अंदर बेचैनी है। यही वजह है कि इंडिया की जब अब भारत नाम को तरजीह दी जा रही है। Jharkhand में 15 नवंबर से सरकार लाएगी नई नई योजनाएं। 15 नवंबर को Jharkhand के स्थापना दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री hemant soren Jharkhand की जनता को बड़ी सौगात देंगे। इसी दिन से आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का तीसरा चरण शुरू होगा। इस अभियान के तहत लोगों से विभिन्न योजनाओं और सेवाओं का आवेदन लिया जाएगा और निर्धारित समय में उसे पूरा किया जाएगा। स्थापना दिवस को लेकर सरकार ने अभी से ही तैयारियां शुरू कर दी हैं। मीडिया की खबरों को माने तो स्थापना, जी हां, Jharkhand के स्थापना दिवस के अवसर पर ही राजधानी रांची स्मार्ट सिटी परिसर में अपोलो मल्टी सुपर स्पेशलिटी अस्पताल का शिलान्यास किया जाएगा। यह अस्पताल 250 बेड का होगा। प्रथम चरण में यहां ओपीडी की शुरुआत की जाएगी। अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी का तोहफा भी दिया जाएगा। Jharkhand के गरीब जरूरतमंद लोगों के लिए अबुआ आवास योजना की शुरुआत राज्य स्तर पर की जाएगी। इस योजना के तहत गरीबों को तीन कमरे का मकान दिया जाएगा। लगभग 16,320 करोड़ से अधिक की इस योजना से लगभग आठ लाख लोगों को पक्का मकान राज्य सरकार अपने मद से उपलब्ध कराएगी। इसके साथ ही हेमंत सरकार की ओर से चलाई जा रही जन कल्याणकारी योजनाओं की प्रदर्शनी भी लगाई जाएगी। बता दें कि मुख्यमंत्री राज्य की स्थापना दिवस से पहले एक नवंबर से राज्य स्तर पर भूमिहीन आदिवासियों को वन पट्टा देने के लिए अबुआ बीर दिशोम अभियान 2023 शुरू करेंगे। इसके लिए ग्राम स्तर पर वनाधिकार समिति का गठन, पुनर्गठन सुनिश्चित किया जा रहा है। बता दें कि जिला स्तरीय वन प्रमंडल पदाधिकारी और राजस्व अधिकारियों के साथ मीटिंग, ग्राम स्तरीय वनाधिकार समिति में की जाने वाली कार्रवाई के लिए सभी प्रकार के भू अभिलेख, फॉरेस्ट मैप आदि की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए पूरी कार्य योजना तैयार की जा रही है। उपायुक्तों के स्तर से एक विस्तृत प्रतिवेदन आदिवासी कल्याण आयुक्त को दिया जा रहा है। Jharkhand में सिख दंगा प्रभावितों को उनचालीस साल, जी हाँ उनचालीस साल बाद मिलेगा मुआवजा। उन्नीस सौ चौरासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या के बाद Jharkhand में हुए सिख विरोधी दंगों के इकतालीस पीड़ितों को उनचालीस साल के बाद मुआवजे के भुगतान की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। इस दंगे के पीड़ितों के मुआवजे से जुड़े दावों की जांच के लिए गठित जस्टिस डीपी सिंह कमीशन की अनुशंसा के अनुसार राज्य सरकार ने राशि जारी कर दी है। मीडिया की खबरों को माने तो आईएएनएस के अनुसार राज्य के चार जिलों रांची, बोकारो, रामगढ़ और पलामू में दंगा प्रभावितों के लिए एक करोड़ पचासी लाख इकतीस हजार चार सौ तिरासी रुपये की राशि का भुगतान किया गया है। इनमें सबसे ज़्यादा 24 दंगा पीड़ित बोकारो जिले के हैं, जिनके बीच एक करोड़ बीस लाख के मुआवजे का वितरण किया जाएगा। इसी तरह पलामू के 10 पीड़ितों के बीच सत्रह लाख अट्ठासी हजार, रांची में छह लोगों के बीच ग्यारह लाख उनचालीस हजार और रामगढ़ में एक प्रभावित को छत्तीस लाख रुपए की राशि दी जाएगी। राज्य सरकार के गृह विभाग ने अकाउंटेंट जनरल और संबंधित जिलों के डीसी को पत्र लिखकर राशि के आवंटन की जानकारी दी है। खबरों को माने तो Jharkhand उच्च न्यायालय के आदेश पर वर्ष 2015 में सिख दंगा प्रभावितों के मुआवजे के निर्धारण के लिए रिटायर्ड जस्टिस डीपी सिंह की अध्यक्षता में वन मेंबर कमीशन का गठन किया गया था। कमीशन ने दंगा प्रभावितों से आवेदन मंगाकर जांच की और इसके बाद सरकार को रिपोर्ट सौंप दी थी।
आधार की तरह छात्रों का होगा आपार कार्ड। देश भर के छात्रों के लिए आधार कार्ड की तरह आपार कार्ड बनवाना अनिवार्य होगा, जो छात्रों की पहचान बनेगी। यह आधार कार्ड की तरह ही 12 डिजिट वाला नंबर होगा, जो नामांकन लेते ही जारी हो जाएगा। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की ओर से जारी निर्देशों के अनुसार देश भर में लगभग 30 करोड़ छात्रों के लिए यह कार्ड बनवाना अनिवार्य होगा। एक करोड़ से अधिक छात्र रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, बाकी छात्र भी रजिस्ट्रेशन करा लें। इस कार्ड से आधार कार्ड की तरह बच्चों की एजुकेशन और करियर से जुड़ी जानकारियाँ अटैच रहेंगी। Automated permanent academic account registry यानी आपार छात्रों का नाम, बर्थ पता, birth date, photo, education loan, scholarship, sports activity, award आदि जानकारियाँ कार्ड से जुड़ेंगी। अगर स्कूल बदल जाएगा तो आपार कार्ड नंबर वही रहेगा। डाटा पूरी तरह गोपनीय रहेगा। इससे एक फ़ायदा यह होगा कि 18 साल का होने पर छात्रों का नाम स्वयं मतदाता पहचान पत्र के लिए पंजीकृत हो जाएगा। छात्रों को क्रेडिट स्कोर मिलेगा, जिसका फ़ायदा हायर एजुकेशन के लिए और नौकरी के लिए अप्लाई करते समय मिलेगा। वहीं सबसे ज़रूरी बात यह है कि आपार कार्ड आधार कार्ड से भी लिंक होगा। आपार कार्ड स्कूल और कॉलेज में बनेंगे। इसे बनवाने के लिए माता पिता की सहमति अनिवार्य होगी। इसका डाटा शिक्षण विभागों और संस्थानों से शेयर होगा। इससे जुड़े रिकॉर्ड डिजी लॉकर में उपलब्ध होंगे। नौकरी पाने के लिए भी अपार नंबर डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकेंगे। नौकरी पाने के बाद स्किलिंग, री स्किलिंग या अप स्किलिंग में भी इसका इस्तेमाल होगा। ट्रेनों और बसों के सफ़र के दौरान इस कार्ड को दिखाकर छात्रों को किराए में छूट भी मिलेगी। ट्रेनों और बस कंसेशन में अपार नंबर का इस्तेमाल हो सकेगा। सोर्स क्रेडिट ट्रांसफ़र करना आसान होगा। अपार में एड सर्टिफिकेट वेरीफाइड होंगे। आईओसीएल में 1720 जी हाँ 1720 पदों पर भर्ती। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी IOCL Indian oil corporation limited ने तकनीशियन अप्रेंटिस और ट्रेड अप्रेंटिस पदों की भर्ती के लिए रोजगार अधिसूचना 21-27 अक्टूबर 2023 जारी की है। इस भर्ती प्रक्रिया के माध्यम से आईओसीएल में कुल 1720 रिक्तियाँ भरी जानी हैं। आईओसीएल भर्ती 2023 के लिए पंजीयन 21 अक्टूबर से शुरू हो गया है। उम्मीदवार अपना ऑनलाइन आवेदन पत्र 20 नवंबर 2023 तक जमा कर सकते हैं।
योग्य और इच्छुक उम्मीदवार आईओसीएल अप्रेंटिस भर्ती 2023 के लिए आधिकारिक वेबसाइट iocl.com के माध्यम से आवेदन जमा कर सकते हैं। बता दें कि तकनीशियन या ट्रेड अप्रेंटिस के रूप में भर्ती होने के लिए उन्हें एक लिखित परीक्षा उत्तीर्ण करनी होगी। आईओसीएल पात्रता मानदंडों को पूरा करने के लिए उम्मीदवारों की आयु 18 वर्ष से 24 वर्ष के बीच होनी जरूरी है। हालांकि शैक्षिक योग्यता पद दर पद भिन्न भिन्न होती है। पात्रता मानदंड को विस्तार से जानने के लिए आधिकारिक आईओसीएल अधिसूचना देख सकते हैं। बता दें कि IOCL apprentice apply online link आधिकारिक वेबसाइट पर एक्टिव कर दिया गया है। आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि 20 नवंबर 2023 है। बड़ी खबर है, चंद्रयान फोर की तैयारी कर रहा इसरो। चंद्रयान थ्री की कामयाबी के बाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो अब चंद्रयान फोर की तैयारी कर रहा है। चंद्रयान थ्री की सॉफ्ट लैंडिंग के बाद अब इसरो दोबारा चांद पर उतरने की योजना बना रहा है। इसके लिए इसरो ने जापान की एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी जाक्सा के साथ साझेदारी की है। दोनों एजेंसियां मिलकर चंद्रयान फोर के जरिए चांद की सतह पर पानी का पता लगाने वाले हैं। इस योजना को lunar polar exploration mission LUPEX या चंद्रयान फोर कहा जा रहा है। चंद्रयान फोर का मकसद चांद पर पानी का पता लगाना है। असल में चंद्रयान थ्री के जरिए लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान ने चांद की सतह पर पानी के संकेत दिए थे। बता दें कि इस जानकारी को काफ़ी अहम माना जा रहा है। इसके अलावा चंद्रयान थ्री के जरिए तत्वों की खोज समेत कई और जानकारियां सामने आई। जाक्सा के अनुसार लूपेक्स चांद की सतह पर पानी सहित दूसरे संसाधनों की खोज करेगा। इसके अलावा यह चांद की सतह पर घूमने के बारे में भी पता लगाएगा। चंद्रयान फोर की तैयारी भारत और जापान मिलकर कर रहे हैं। इसमें जाक्सा ने लूनर रोवर की जिम्मेदारी ली है, वहीं इसरो इसका लैंडर तैयार कर रहा है। लैंडर ही रोवर को लेकर जाएगा। ऐसे में दोनों देश चंद्रयान फोर की सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। खबरों को माने तो चंद्रयान फोर में यूरोपियन स्पेस एजेंसी यानी ईएसए और नेशनल एरो एरोनॉटिक्स स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी नासा के द्वारा तैयार किए गए कुछ उपकरणों का भी इस्तेमाल किया जाएगा। भारतीय नौसेना में बिना एग्जाम नौकरी पाने का सुनहरा अवसर।
भारतीय नौसेना में अधिकारी बनने का सपना देख रहे युवाओं के लिए बेहतरीन मौका है। इसके लिए इंडियन नेवी ने जून 2024 कोर्स के लिए 224 शॉर्ट सर्विस कमीशन अधिकारियों यानी एसएससी ऑफिसर्स के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और ऑनलाइन आवेदन करने की आखिरी तारीख दिनांक 29 अक्टूबर 2023 है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार भारतीय नौसेना के official website join Indian navy dot G O V dot I N पर जाकर अपने आवेदन फॉर्म जमा कर सकते हैं। इस भर्ती अभियान का लक्ष्य कुल 224 पदों पर बहाली करना है। भारतीय नौसेना ने एसएससी परीक्षा के संबंध में सभी आवश्यक जानकारी का उल्लेख करते हुए पीडीएफ फॉर्मेट में आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी की। बता दें कि जिन उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा वे भारतीय नौसेना अकादमी एझीमाला केरल का हिस्सा बनेंगे। इस भर्ती अभियान के तहत 224 रिक्तियों को भरा जाएगा। इनमें से 18 एजुकेशन ब्रांच के लिए, 100 टेक्निकल ब्रांच के लिए और 106 एग्जीक्यूटिव के लिए हैं। साथ ही जनरल सर्विस यानी जीएसएक्स हाइड्रो कैडर 40 पद, एयर ट्रैफिक कंट्रोल 8 पद, नौसेना वायु संचालन अधिकारी 18 पद, साथ ही पायलट 20 पद, लॉजिस्टिक 20 पद शामिल हैं। सरकार सख्त दावा, ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों को भेजा गया एक लाख करोड़ रुपए का नोटिस। ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों को भारत के जीएसटी अधिकारियों से, जी हां, अधिकारियों की ओर से अब तक एक लाख करोड़ रुपए का नोटिस भेजा गया है। खबरों को माने तो यह दावा किया गया है। एक अधिकारियों के अनुसार एक अक्टूबर के बाद से भारत में पंजीकरण कराने वाली विदेशी गेमिंग कंपनियों का अभी तक कोई आंकड़ा उपलब्ध नहीं है। सरकार ने जीएसटी कानून में संशोधन करते हुए विदेशी ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों के लिए एक अक्टूबर से भारत में पंजीकरण कराना अनिवार्य कर दिया है। जीएसटी परिषद ने अगस्त में स्पष्ट किया था कि ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म पर लगाए गए दांव के पूरे मूल्य पर 28% माल एवं सेवा कर यानी जीएसटी लगाया जाएगा। कहा गया है कि ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों को जीएसटी अधिकारियों ने अब तक लगभग एक लाख करोड़ रुपए के नोटिस दिए हैं। ड्रीम इलेवन जैसे ऑनलाइन गेमिंग और डेल्टा कॉर्प जैसे कैसीनो ऑपरेटरों को करों के कथित कम भुगतान के लिए पिछले महीने जीएसटी अधिकारियों की ओर से कारण बताओ नोटिस मिला है। पिछले साल सितंबर में इक्कीस हजार करोड़ रुपए की कथित जीएसटी चोरी के लिए गेम्स क्राफ्ट को भी कारण बताओ नोटिस भेजा गया था।
चीन के वैज्ञानिकों की चेतावनी, मिले हैं आठ नए वायरस जो मचा सकते हैं तबाही। दुनिया अभी कोरोना महामारी से उबर भी नहीं पाया है, ऐसे में एक और बुरी खबर सामने आ गई है। चीन में आठ नए वायरस जिसमें से एक कोविड फैमिली से है, उसका पता चला है। विशेषज्ञों का कहना है कि खोजे गए वायरस मनुष्यों को संक्रमित कर सकते हैं, इसकी आशंका ज़्यादा है। भविष्य की महामारी के लिए दुनिया को तैयार करने का काम करने वाले शोधकर्ताओं ने चीन के दक्षिणी तट से कुछ दूर हैनान में रहने वाले कृंतकों से लगभग 700 नमूने लिए। इन आठ वायरसों का पता लगने के बाद इन पर प्रयोग किया जाएगा ताकि यह निर्धारित किया जा सके कि मनुष्यों पर उनका प्रभाव क्या हो सकता है। इन्हें जांच करने के लिए प्रयोगशाला में भेजा गया है। खोजे गए वायरस में से एक कोरोना वायरस की फैमिली का सदस्य भी शामिल है, जिसे विशेषज्ञों ने को वी एच एम you one नाम दिया है। इसके अलावा खोजे गए आठ वायरस में से दो नए पेस्टी वायरस शामिल हैं, जो पीले बुखार और डेंगू से संबंधित है। एक नया एस्ट्रो वायरस जो उस वायरस का एक परिवार है जो पेट में कीड़े जैसे संक्रमण का कारण बनता है। वहीं दो नए पारो वायरस जो फ्लू जैसे लक्षण पैदा कर सकते हैं। दो नए पेपिलोमा वायरस एक परिवार रोगजनक जो लोगों में जननांग मस्से और कैंसर का कारण बन सकते हैं। विशेषज्ञों ने नए पेस्टीवायरस और पार्वो वायरस की खोज को विशेष रूप से महत्वपूर्ण बताया, क्योंकि वे एडवर्ड्स की लंबी पूंछ वाले विशाल चूहे और सिक्किम चूहे की प्रजातियों में पाए गए थे। इनमें से किसी को भी पहले इस प्रकार के वायरस को आश्रय देने के लिए नहीं जाना जाता था।